नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने OfficeGuru चैनल में। दोस्तों आज हम Excel में सीखने वाले हैं कि एक डेटा है आपके पास दो, दोस्तों और आपको डेटा की प्रिंट निकालनी है। ठीक है दोस्तों, पहली तो बात हम इसका मार्जिन सेट करेंगे छोटा सा, फिर उसको जो भी प्रिंट होने वाली है पेजेस, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे एक डेटा है दोस्तों, यहाँ पे हंड्रेड यूनिक कस्टमर का डेटा रिकॉर्ड है। ठीक है, उनके सेल्स अपडेटेड है हर एक ईच मंथ के, उनके टारगेटेड तो और उनके टोटल सेल कितने, अचीवमेंट परसेंटेज निकाले, इंसेंटिव, ये पूरा डेटा आपको प्रिंट करके चाहिए दोस्तों। तो इसके कम से कम तीन चार पेजेस निकल के आएंगे। ठीक है दोस्तों, लेकिन हर एक पेज के ऊपर हमें चाहिए दोस्तों ये वाला टाइटल, ये हेडिंग्स हर एक पेज पे चाहिए, उसके बाद डेटा चाहिए। इसे कैसे करेंगे, चलिए हम वही आज सीखने वाले हैं, how to print title in Excel. ठीक है दोस्तों, अब जैसे कि इस डेटा को अगर मैंने कंट्रोल पी, कंट्रोल पी किस लिए करते हैं दोस्तों, प्रिंट के लिए। ठीक है, प्रिंट के लिए शॉर्टकट की है C T R L plus P. ठीक है, आप आपके कीबोर्ड के ऊपर से अगर आपने ये कंट्रोल पी शॉर्टकट की अगर प्रेस की तो दोस्तों आपको ये व्यू मिलेगा इस तरीके से। देखिए मैंने कंट्रोल पी किया तो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये सारे कॉलम के नाम, उसके बाद ये रिकॉर्ड्स। ठीक है, थर्टी। तो यहाँ पे अगर मैं देख रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे चार पेजेस आने वाले, ये समझ में आया। ठीक है दोस्तों, जैसे मैं यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे क्लिक करूँगा दोस्तों तो यहाँ पे मुझे नेक्स्ट पेज शो तो हो रहा है, लेकिन इसके ऊपर मुझे वो हेडिंग्स या कॉलम के नाम यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हो रहे। करेक्ट है दोस्तों, तो मुझे यहाँ पे भी वो पहले पेज के कॉलम के नेम यहाँ पे चाहिए, फिर उसके बाद थर्ड वाले पेज के ऊपर भी मुझे कॉलम के नाम चाहिए और फोर्थ वाले इस पेज के ऊपर भी चाहिए। तो कैसे करेंगे दोस्तों, तो वही आज हम सीखने वाले हैं। अगर दोस्तों आपके पास आपके प्रीव्यू में अगर ये मार्जिन शो नहीं हो रहे तो इसका मतलब है आपने यहाँ पे क्लिक नहीं किया। दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या है ऑप्शन, शो मार्जिन, क्लिक कर दीजिए तो ये ऐसे निकल जाएंगे। ठीक है, अगर आपको चाहिए तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और डेटा को आप बॉटम में और राइट और लेफ्ट साइड को थोड़ा सा ड्रैग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज हम सीखने वाले हैं कि हमारे डेटा के ऊपर हम यहाँ पे हर एक पेज के ऊपर ये वाला जो पहले वाली जो लाइन है कॉलम नेम की, ये हमें डिस्प्ले होने चाहिए हर एक पेज के यहाँ पे ऊपर। ठीक है दोस्तों, चलिए एस्केप कर देता हूँ मैं इसे। एस्केप करने के बाद हम आएंगे मेन Excel की डेटा पे। तो हमें ये जो टाइटल है, टाइटल इसे कॉलम नेम भी बोलते हैं, हर एक पेज पे चाहिए। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, देखिए एक सिंपल तरीका मैं आपको बताऊंगा, दो ऑप्शन भी है उसके, मैं वो भी आपको समझाऊंगा। आपको सिंपली जाना है यहाँ पे दोस्तों पेज लेआउट में। पेज लेआउट को क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेज से प्रिंट से संबंधित बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे है। ठीक है, चलिए दोस्तों यहाँ पे देखिए मार्जिन, करेक्ट है दोस्तों। देखिए पेज सेटअप में मार्जिन का ऑप्शन, यहाँ पे इसे ओपन कर दीजिए। यहाँ पे है कस्टम मार्जिन, इसे क्लिक करने के बाद बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगा दोस्तों। देखिए ये पेज सेटअप का बॉक्स ओपन होगा, ठीक है दोस्तों। आपको सिंपली जाना है यहाँ पे शीट टैब में, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए पहला क्या लिखा है दोस्तों, प्रिंट एरिया। आपको कौन सा एरिया प्रिंट करना है, तो मैं सिंपली दोस्तों यहाँ पे अंदर क्लिक करके सिलेक्ट करने वाला हूँ ये पूरा डेटा। देखिए दोस्तों पूरा डेटा ले लिया। देखिए वापस एक बार यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा डेटा आ गया। यहाँ पे देखिए top rows to repeat at top, correct है दोस्तों। यहाँ पे हम ओपन करेंगे, टॉप रोज भी हम शो करेंगे कि टॉप रो जो है देखिए ये वाली है, करेक्ट है दोस्तों। और यहाँ पे column repeat at left, column repeat होना चाहिए, कोई ज़रूरत नहीं दोस्तों। यहाँ पे अगर चाहिए तो आप यहाँ पे सिलेक्ट भी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों ये वाला, ठीक है दोस्तों। बस आपको करना है यहाँ पे ओके। इतने ही दो सेटिंग करने हैं दोस्तों, बस ये दो डेटा आप, अगर आपने अपडेट किया। अभी हम जाएंगे कंट्रोल पी करेंगे यहाँ पे शॉर्टकट की कंट्रोल पी, और यहाँ पे तो शो हो रहे दोस्तों हेडिंग्स, करेक्ट है, कॉलम नेम्स एक पेज पे आ गए। जैसे हम नेक्स्ट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट पेज, यहाँ पे भी आपके कॉलम के नाम आ गए। नेक्स्ट कर दीजिए, यहाँ पे भी कॉलम के नाम आ गए, और फोर्थ पेज पे तो यहाँ पे भी कॉलम नाम। तो ये दोस्तों बहुत मतलब बहुत ज़रूरी है, जब भी आप प्रिंट आउट निकालेंगे तो आपके मैनेजर, आपके मैनेजमेंट, आपके सीनियर आपको ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछेंगे कि हर एक पेज पे अगर आपके कॉलम नेम्स रहेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों इसे आप इस ये यूज़ करके आप इजीली कॉलम नेम हर एक पेज पे टाइटल लगा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और एक दूसरा भी तरीका मैं बताऊंगा दोस्तों इसे हम कैसे इंसर्ट करते हैं। और एक छोटा सा तरीका है दोस्तों, यहाँ पे देखिए पेज सेटअप, आप इसे भी ओपन करके कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए वही ऑप्शन है दोस्तों शीट का, क्लिक कर दीजिए, लेकिन अब ये हाइड हो गया है, ठीक है दोस्तों। अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि यहाँ पे ए बी सी, यहाँ पे वन टू थ्री फोर जो अपनी रो की हेडिंग्स है और कॉलम की हेडिंग्स है वो भी चाहिए, तो क्लिक कर दीजिए और ओके बटन प्रेस कीजिए, तो आपको यहाँ पे ए बी सी डी ये भी शो होगा। लेकिन मैं चाहता हूँ दोस्तों इसकी तो आप इसके लिए इसकी तो आपकी ज़रूरत बिल्कुल नहीं है दोस्तों, तो ये बिल्कुल मत कीजिए, ठीक है। लेकिन आपके नॉलेज के लिए मैंने बताया दोस्तों, इसे निकाल दीजिए। और देखिए दोस्तों अगर आपकी कंपनी में कलर प्रिंट आउट नहीं निकालते हैं, बहुत कॉस्टली है, ब्लैक एंड वाइट निकालते हैं, तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। डेटा तो आपका कलर में है लेकिन प्रिंट आएगा ब्लैक एंड वाइट में, कर दीजिए ओके। देखिए कितने सिंपल तरीके से वो कलर भी चले गए। ठीक है दोस्तों, तो इसे करेंगे हम सिंपली। देखिए दोस्तों वापस एक बार पेज लेआउट में, शीट में, अगर आपको नहीं चाहिए तो इसे निकाल दीजिए। ग्रिड लाइन को क्लिक करेंगे तो क्या होगा, देखिए दोस्तों वो भी हम चेक करेंगे तो आ गए आपके कलर्स। ठीक है दोस्तों, तो कोई भी कंपनी ऐसी नहीं कि हर एक कंपनी आपको कहेंगी कलर, कलर प्रिंट आउट देंगे तो चलेगा, नहीं दोस्तों, अब ज़्यादा से ज़्यादा ब्लैक एंड वाइट ही कलर, अ, प्रिंट निकालिए दोस्तों। ठीक है, थोड़ा कॉस्ट कटिंग के लिए बहुत यूजफुल है। अब, अब भले डेटा आपका कलर में रहने दीजिए दोस्तों, लेकिन प्रिंट निकालने के लिए आप ब्लैक एंड वाइट निकाल दीजिए और इसे सिंपली हम एस्केप करेंगे। तो आज हमने सीखा दोस्तों कि आपके बड़े से बड़े डेटा की जब हम प्रिंट निकालेंगे तो हर एक पेज पे जो भी डेटा जाने वाला है उस डेटा के ऊपर आपके पहले प्रिंट में जो आने वाला है कॉलम नेम्स, कॉलम के हेडिंग्स, वो आपके हर एक पेज के ऊपर आनी चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छा सेशन था दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा दोस्तों, और इसे 100% आपके रिपोर्टिंग में यूज़ कीजिए दोस्तों। जहाँ कहीं पे भी अगर आपको प्रिंट निकालना है दोस्तों तो हेडिंग्स भी प्रिंट कर दीजिए, ताकि कैलकुलेशन करने में, एनालिसिस करने में बहुत आसानी होती है दोस्तों। ठीक है, आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये मेरा सेशन 100% पसंद आया होगा दोस्तों। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद।